हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Devotion Institute में। आज हम नौवां सेशन देखने वाले हैं grammar का। इस सेशन में हम प्रैक्टिस करेंगे कुछ ऐसे क्वेश्चंस जिससे आपको पिछले जो भी मैंने पढ़ाया है वो अच्छे से समझ में आएगा। देखो, हमने पढ़ा कि वर्ब्स एज एडजेक्टिव्स और एज नाउन्स यूज होते हैं। अब ये टॉपिक जो है ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए। हम इसके प्रैक्टिस करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे और कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट जो मैंने पहले वाले सेशन में पढ़ाए हैं उनकी भी हम प्रैक्टिस करेंगे। अगर आपने पहले वाले सेशंस नहीं देखे हैं तो मैं सीरियसली आपको सजेस्ट कर रहा हूं, आप एक नंबर से कंटिन्यूएशन में देखें, उसका लिंक यहाँ कार्ड पर है। और उसके बाद ये प्रैक्टिस जब हम आज करेंगे तो आपको एकदम क्लैरिटी आ जाएगी कि ये कैसे होता है। देखो, हमने बात किया था कि जो वर्ब्स होती हैं उनकी पांच फॉर्म्स होती हैं। We one होती है, we to होती है, we three होती है, we one I N G होती है और टू प्लस we one होती है। ये पांच फॉर्म्स जो होती है वर्ब की, इनमें से ये तीन फॉर्म्स टू प्लस we one और we one I N G, ये दो फॉर्म्स क्या बनती हैं, नाउन्स बनती हैं। और ये तीसरी और ये पहले वाले में से दूसरी, मतलब we one I N G और we three क्या बनती हैं, एडजेक्टिव बनती हैं। ये कब बनती हैं, कैसे बनती है, ये हम पहले देख चुके हैं। आप अगर गौर फरमाओगे तो ये जो we one I N G है ये वर्ब का भी काम करती है, ये नाउन का भी काम करती है और ये एडजेक्टिव का भी काम करती है। जैसे मैं आपके लिए एक सेंटेंस लिखूं कि Ram is swimming in his swimming costume because he enjoys swimming. जरा गौर फरमाइएगा, सेंटेंस क्या है? Ram is swimming in his swimming costume because he enjoys swimming. आप अगर देखोगे ये भी स्विमिंग है, ये भी स्विमिंग है और ये भी स्विमिंग है, पर अगर पहले वाले स्विमिंग को देखोगे तो वो हेल्पिंग वर्ब है, ये इज क्या है, हेल्पिंग वर्ब, और ये उसका क्या है, मेन वर्ब है। अगर यहां पर देखोगे तो ये स्विमिंग इस कॉस्ट्यूम के बारे में अधिक जानकारी है कि कॉस्ट्यूम की सहायता से वो नहा रहा है, तो ये स्विमिंग क्या है, एडजेक्टिव है। यहां पर आप देखोगे तो ये एक वर्ब है एंजॉय, इसके बाद दूसरी verb V one I N G आ रही है, तो यहां पर ये क्या है, नाउन है। स्विमिंग वर्ड कितने, एक। स्विम नाम की एक वर्ब है, हाँ। स्विमिंग उसकी we one I N G है, हाँ। और यही स्विमिंग एक जगह मेन वर्ब है, एक जगह एडजेक्टिव है, एक जगह नाउन है। ये हम पढ़ चुके हैं कि ये कैसे होता है। थोड़ा सा मैं रिवाइज कर देता हूं आपके लिए।
हमने देखा था कि V3 और V1 ING ये दोनों वर्ब्स एडजेक्टिव बनती हैं इन पांच तरीकों से जो आपको बोर्ड पर दिख रहे हैं। V3 adjective बनती है जो हो चुका है के लिए, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था बॉइल्ड वाटर का, याद करो कि पानी उबल चुका है, और जो हो रहा है के लिए V1 ING, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था बॉइलिंग वाटर के लिए कि पानी उबल रहा है, उबल चुका है तो V3 और उबल रहा है तो V1 ING, है ना। जो हो चुका है उसके लिए V3 और जो हो रहा है उसके लिए V1 ING। फिर जिसके साथ काम होता है, जैसे स्पोकन english एग्जांपल दिया था हमने, स्पोकन english मतलब क्या, english के साथ स्पीकने का काम होता है, इसीलिए वो V3 लगेगा उसके साथ एडजेक्टिव स्पोकन, स्पीकिंग english नहीं होता कभी भी। और जो काम करता है, जैसे हमने एग्जांपल दिया था पेइंग गेस्ट, तो पेइंग गेस्ट जो होते हैं वो गेस्ट पे करने का काम करता है, क्योंकि वो पे करने का काम करता है इसलिए V1 ING adjective बनेगा। पेड गेस्ट नहीं होता कभी भी, क्योंकि वो काम करता है। जो काम करता है वो V1 ING adjective बनता है और जिसके साथ काम होता है वो V3 adjective बनता है। जिसकी सहायता से काम होता है, ये मैंने अभी अभी आपको एग्जाम्पल दिया क्या, स्विमिंग कॉस्ट्यूम का। स्विमिंग कॉस्ट्यूम के अंदर क्या हो रहा है, कॉस्ट्यूम स्विम कर रहा है क्या? नहीं। कॉस्ट्यूम स्विम करने का काम करता है क्या? नहीं। कॉस्ट्यूम की सहायता से आप स्विम करते हो, तो जिसकी सहायता से काम होता है वो भी V1 ING क्या बनेगा, एडजेक्टिव बनेगा। ये V1 ING अपने आप में नाउन भी हो सकता है, वर्ब भी हो सकता है, पर एडजेक्टिव भी हो सकता है। एडजेक्टिव कब बन रहा है ये हम अभी देख रहे हैं, वर्ब कब बनेगा ये भी हम देखेंगे। तो आप बिल्कुल दिल पे मत लीजिएगा कि सर कंफ्यूजन हो रहा है, नहीं हो रहा। बस आप एक चीज एक बार में पकड़ के रखो कि एडजेक्टिव ऐसे बनता है जब ये तीन चीजें होती है, और V3 adjective कब बनता है, जो हो चुका है उसके लिए और जिसके साथ काम होता है उसके लिए। यस, हाँ, फिर हम बात करें नाउन्स की, तो नाउन्स कब बनते हैं? ये V1 ING और 2 प्लस V1 noun बनते हैं जब कोई दो वर्ब एक साथ आते हैं। क्या रूल था जी? दो वर्ब एक साथ आने चाहिए और जो सेकंड वाला हो वो इन दोनों में से कोई हो, या तो वो V1 ING हो और या फिर वो 2 प्लस V1 हो। सिर्फ ये दो कंडीशंस जब लगती हैं, एक ही कंडीशन है वैसे तो, तब वो सेकंड वाला वर्ब नाउन बन जाता है। आपको दिमाग ही नहीं लगाना कि कब ऐसा नहीं होता, बस आपको ये ध्यान रखना है कि वर्ब होनी चाहिए। ये दो वर्ब का मतलब दो मेन वर्ब है। Is singing.
ऐसे लिखा हो आपको सर ये भी वर्ब है और ये दूसरी वर्ब होगी, ये we one I N G होगी, तो मैं इसको नाउन बोल देता हूं। नहीं, इज यहां पर हेल्पिंग वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब की बात नहीं कर रहा, लेकिन यहां पर देखो लाइक सिंगिंग है, तो लाइक यहां पर मेन वर्ब है और सिंगिंग भी यहां पर मेन वर्ब है दूसरी, तो ये नाउन भी बनेगी और ये वर्ब भी बनेगी, इसीलिए इसको हम क्या बोल देंगे, इसको हम नाउन वर्ब कह देंगे। आपको काम बस इतना ही चीज आएगी क्या, कि जब भी दो वर्ब इकट्ठी आ रही हो और दूसरे वाली we one I N G या फिर टू प्लस we one हो, तो उसको हमें क्या बोलना है, उसको हमें नाउन वर्ब बोलना है। यस, ये कुछ एग्जाम्पल्स मैंने दिए थे कि कब टू प्लस we one आती है और कब आपके लिए we one I N G आती है। एग्री है, deserve, expect, hope, learn, need, ये सारे वर्ड जितने भी हैं इनके बाद टू प्लस we one आपको देखने को मिलेगी। देखो हर जगह टू प्लस we one है और इसके बाद ये सारे वर्ड जितने भी हैं इनके बाद आपको we one I N G देखने को मिलेगी। आपको रट्टे मारने नहीं, हम प्रैक्टिस करेंगे थोड़े क्वेश्चंस का, आपको अपने आप क्लैरिटी आएगी। जरा देखो, ये दो इंपॉर्टेंट रूल्स हमने और पढ़े थे। क्या दो इंपॉर्टेंट, दो वेरी इंपॉर्टेंट रूल्स है। इसमें वेरी लगाना मैं भूल गया, आप ऐसे समझ लो वेरी, एक वेरी और लगा देते हैं, वेरी एक और लगना चाहिए, वेरी। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रूल्स हैं, हर एग्जाम में इनसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला रूल क्या है, प्रेपोजिशन के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आती है। Ram is thinking of go home के going home, going home, of लगा है तो गोइंग आएगा। आपके पेपर में 100% सवाल आएगा जिसमें ब्लैंक से पहले प्रेपोजिशन लगा होगा। जब भी ऐसा होगा तो प्रेपोजिशन के बाद वर्ब की, बोलिए मेरे साथ, फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आएगी। प्रेपोजिशन के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आएगी और टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। जनरली क्या होता है, टू प्लस we one होता है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा रूल है, लेकिन जो जितना बड़ा होता है उसकी उतनी गड़बड़ें भी होती है। तो टू प्लस we one होता है हमेशा, टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, ये एकदम सही है, लेकिन कभी-कभी नहीं आती। ये छह मैंने आपको बताए थे, with a view to, looking forward to, in addition to, there is more to, key to, committed to. ये टू ऐसे हैं जिनके बाद में क्या आएगी, इनके बाद में we one plus ING आएगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं आएगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आएगी। क्या ये छह ही होते हैं? नहीं। क्या ये छह ही याद करने हैं? हाँ।
ये छह ही ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में ज्यादा पूछे जाते हैं। होते बहुत सारे हैं टू ऐसे जिनके बाद we one I N G आती है, पर आपके लिए अभी ये छह ही हैं। आप तो इतना याद रखो कि two plus V one, to के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म किस किस में नहीं होती, इन छह टू में नहीं होती। ये छह एक्सेप्शंस हैं इसके। यस, कौन सा कौन सा है बोलिए मेरे साथ। With a view to, looking forward to, in addition to, there is more to, key to, committed to. ये छह ऐसे टू हैं जिनके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आती है। यस, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। इन रूल्स को आप 10 बार भी लिखो, 500 बार भी लिखो, कम है। यस, अब आते हैं जी हमारे प्रैक्टिस वाले पार्ट पर। आपके सामने 7 क्वेश्चंस लिखे हुए हैं, मैं आपको 2 मिनट का समय दे रहा हूं। आप जरा देखो कि क्या आना चाहिए ब्लैंक में। आपको ये जो ब्रैकेट में लिखी हुई वर्ब्स हैं इनकी फॉर्म्स भरनी है, आपके हिसाब से क्या आना चाहिए बताइए। 2 मिनट का समय आपके पास, कीजिए कीजिए क्वेश्चन कीजिए फटाफट साथ में। आप जितना खुद से करेंगे उतना ज्यादा सीखेंगे। आई होप कुछ ने तो कर लिए होंगे, पर मैं समझता हूँ और टाइम लगेगा, अभी टाइम इतना दिया नहीं है मैंने। आप क्या कीजिए, बस थोड़ा सा वीडियो को पॉज कर लीजिए और वीडियो को पॉज करके आप ये क्वेश्चन देख लीजिए, अपने हिसाब से कर लीजिए और उसके बाद वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। यस, तो हम शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्या है, I often go dash on a Sunday night. I often go, ये गो देखो, गो क्या है, गो मेन वर्ब है कि नहीं है, जाना। गो कोई हेल्पिंग वर्ब थोड़ी होती है। इस वर्ब के बाद दूसरी वर्ब लगेगी, दूसरी वर्ब कौन सी लग सकती है बताओ। अगर दो वर्ब, मैंने क्या बोला था, दो वर्ब इकट्ठी आती नहीं, और अगर दो वर्ब इकट्ठी आएगी तो दूसरी या तो we one I N G होएगी और या फिर टू प्लस we one होएगी। क्यों भी? क्योंकि इसको जेरंड या इन्फिनेटिव, इसको नाउन वर्ब होना पड़ेगा, इसके पास ऑप्शन नहीं है, क्योंकि दो वर्ब इकट्ठी नहीं आती, आएगी तो नाउन वर्ब आएगी। तो I often go dancing आएगा या फिर टू डांस आएगा। अब ये क्या आएगा ये आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस से पता चलेगा। मैंने यहां पर डांसिंग लिखा।
एक्चुअल में इसके रूल्स हैं कि कौन से शब्द के बाद टू प्लस we one आएगी और कौन से के बाद we one I N G आएगी। ये जो वर्ड्स मैंने आपको पढ़ाए ना, देखो एग्री, डिजर्व, ये सब के बाद टू प्लस we one आती है। ये जो पढ़ाई इनके बाद सब we one I N G आती है। पर आप ये रट्टे मारोगे, रट्टे मारोगे दिमाग खराब हो जाएगा आपको। इसीलिए मैं आपको सजेस्ट नहीं करता कि आप रट्टे मारो। मैं आपको क्या सजेस्ट करता हूं कि आप बस करते जाओ। आप जबरदस्ती नहीं कर सकते english के साथ। english की फीलिंग जब तक आपको अंदर से नहीं आने लगेगी ना, क्या बात कर रहा हूं मैं फीलिंग की, कि सेंटेंस देखते ही आपको अंदर से कुछ होने लगे कि यार यहां पे ना we one I N G आएगी तो ही सही लग रहा है, नहीं तो लग नहीं रहा। ये जो लगने वाला गेम है ना, ये सिखाना चाहता हूं मैं आपको। थोड़ा सा और इस पे मैं बात करता हूं। हिंदी है, हिंदी में अगर मैं बोलूं मैं जाता है, तो मैं जाता है गलत है ये आपको पता है। आपको ये भी पता है कि कहीं ना कहीं पता नहीं क्यों मैं जाता हूं होना चाहिए, पर क्या आपको इतनी हिंदी व्याकरण आती है कि आप मेरे को रूल बता पाओ कि कहां पर मैं जाता है आएगा और कहां पर हूं आएगा? है और हूं का डिफरेंस करना आता है आपको हिंदी व्याकरण में? मेरे को नहीं लगता बहुत सारे लोगों को आता होगा। आपको हिंदी व्याकरण के रूल्स नहीं पता, लेकिन फिर भी आपको अंदर से एक फीलिंग आती है कि मैं जाता हूं होएगा सर, है नहीं होएगा। क्यों? क्योंकि आपने इतना हिंदी को पढ़ लिया है, सुन लिया है, इसलिए। वही काम हम english में करेंगे तो ही एग्जाम में मार्क्स आएंगे। अब जो एग्जाम पैटर्न आ रहा है उसमें ऐसा कतई नहीं है कि आप रट्टे मार के चले जाओ और पेपर हो जाएगा। ये फीलिंग स्ट्रांग करनी है हमें, इसलिए बार-बार मैं आपको वो होमवर्क देता हूं कि आप न्यूज़पेपर कुछ लेकर बैठो, हर वर्ड के नीचे अंडरलाइन करो। जितना ज्यादा ये करोगे उतना फीलिंग स्ट्रांग होगी आपकी कि अच्छा यार यहाँ तो एडजेक्टिव नहीं आना चाहिए क्या, यहाँ तो we one I N G नहीं आना चाहिए क्या, ऐसे समझ में आने लगेगा आपको, उससे पेपर क्लियर होगा। मैं आपको इसमें थोड़ा सा एक मिनट के लिए और बोलता हूं। मेरा SSC का जो स्कोर था वो 184 आउट ऑफ 200 था 2014 के अंदर। मेंस के अंदर ऑल इंडिया रैंक 5 थी। मैं अपनी बड़ाई नहीं कर रहा हूं, मैं आपको कुछ और बेटर बात बताने वाला हूं। जिस दिन मैं पेपर देकर आया था उस दिन मेरे को grammar नहीं आती थी। मैंने grammar SSC क्लियर करने के बाद पढ़ाने के लिए सीखी है, उससे पहले मेरे को grammar आती नहीं थी, फिर भी ये स्कोर आया। क्यों? क्योंकि मेरी फीलिंग बहुत स्ट्रांग थी, मेरी रीडिंग हैबिट्स बहुत स्ट्रांग थी, मेरे को ये काम करना आता था, मैं नाउन प्रोनाउन एडजेक्टिव का पता लगा सकता था, मेरे को grammar के रूल्स नहीं आते थे, लेकिन फिर भी मार्क्स आए। आपके भी आ सकते हैं। ये एकदम बेस, आप देखोगे कोई ऐसे नहीं पढ़ाता, कोई ये सब चीजें मेहनत ही नहीं होती। क्यों? सीधा नाउन प्रोनाउन के रूल्स पढ़ाने शुरू, उससे कोई फायदा नहीं है my dear. सिर्फ और सिर्फ बेस स्ट्रॉन्ग करो, आगे तो ऑटोमेटिकली चल जाएगा। यस, तो यहां पर गो वर्ब के बाद में डांसिंग आएगा। टू डांस आ सकता था क्या? नहीं आ सकता था। क्यों नहीं आ सकता था? क्योंकि गलत है। कैसे पता चलेगा गलत है? अभी नहीं पता चलेगा। क्वेश्चंस करते जाओगे, ऑटोमेटिकली फीलिंग आने लगेगी। यस, I enjoy, enjoy भी यहां पर क्या है, मेन वर्ब है। अब एंजॉय टू वॉच मूवीज, आपको ये बोल बोल के देखना पड़ेगा आपका दिल क्या कहता है। हालांकि आपका दिल बाकी कामों में व्यस्त है, पर उसको यहां भी लगाओ थोड़ा सा कि एंजॉय के बाद क्या आएगा, या तो वॉचिंग आएगा या फिर टू वॉच आएगा। यहां पर क्या आएगा, वॉचिंग आएगा। I am planning, अब आपको पता है you plan to do something होता है, कहीं तो कभी तो सुना होगा, नहीं सुना तो अब सुन लिया। क्या बोला मैंने, नहीं सुना तो अब सुन लिया। आज के बाद जब भी प्लान वर्ड देखोगे तो उसके बाद आपको ये बात जरूर याद आएगी, यार वहां पे तो टू प्लस we one लगाया था तो यहाँ पे भी टू प्लस we one होना चाहिए। जितना ज्यादा आप पढ़ते जाओगे उतना अच्छा होता जाएगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू बाय। गौर फरमाइए, मैं ये we one I N G और टू प्लस we one के अलावा और कुछ भी नहीं लिख रहा। क्यों नहीं लिख रहा? क्योंकि दो वर्ब्स इकट्ठी नहीं आती। अगर आएगी तो दूसरे वाली we one I N G या टू प्लस we one बनेगी, क्योंकि वो नाउन वर्ब होगी। यस, यहां देखो I need, need क्या है, मेन वर्ब है। I need sleeping, क्या लगता है आपका दिल बता दो मेरे को, I need sleeping हो सकता है क्या? नहीं। क्या आएगा? I need to sleep, मुझे जरूरत है सोने की। I want, I want moving, नहीं, I want to move. आप दोनों लगा के देखो ना, मैं गारंटी देता हूं जो हिंदी मीडियम से उसका भी दिल कुछ तो बोलेगा यहां पर, अगर दिल यहीं पर लगा हुआ है तो। ही रिफ्यूजेस टॉकिंग, नहीं, he refuses to talk. She avoids walking, ये सही है। गौर फरमाएं, इस एक्सरसाइज के अंदर मेरा ये लक्ष्य है ही नहीं आपको ये सिखाना कि we one I N G आएगी या टू प्लस we one आएगी। मेरा लक्ष्य ये है कि इन दो के अलावा कोई तीसरी नहीं आएगी, ये गारंटी है। जरा देख लो कैसे, क्योंकि ये जितनी भी मैंने मेन वर्ब्स लिखी हैं ये दो वर्ब्स इकट्ठी आ रही हैं और दूसरी वाली को नाउन वर्ब होना पड़ेगा। यस, कुछ और क्वेश्चंस करते हैं, एक एक करके क्वेश्चंस करते हैं। पहला देखो, आपको करेक्ट लग रहा है या इनकरेक्ट लग रहा है, है ना। पहला क्वेश्चन देखो जरा, थोड़ा सा फोकस करो। This is a worried news. Worry का वर्ड का मतलब क्या होता है? चिंतित। वरी का मतलब चिंता करना भी होता है, चिंता भी होता है और चिंतित भी होता है। तीन तीन मीनिंग होते हैं। पर वरी का मतलब अगर एक वर्ब के तरीके से ले हम तो चिंतित करना मतलब होता है परेशान करना। वरीड न्यूज, देखो वरी जो वर्ब है, ध्यान से सुनना जरा, वरी जो वर्ब है इससे मैं एक तो वरीइंग बना सकता हूं और एक मैं वरीड बना सकता हूं। क्या फर्क है दोनों में? ये तो मेरा we one I N G है और ये मेरा we three है। अब न्यूज जो होगी, अगर आप देखो ये ए लगा हुआ है, ये ए क्या है? आर्टिकल। न्यूज क्या है? नाउन। आर्टिकल हमेशा किसके लिए आता है? नाउन के लिए। मैंने आपको ये बहुत अच्छे से समझाया है कि आर्टिकल और नाउन के बीच में अगर एक ही रिक्त स्थान है तो वो खाली जगह कौन भरेगा? एडजेक्टिव भरेगा। तो इसको वर्ड को एडजेक्टिव होना पड़ेगा न्यूज के लिए, कोई और ऑप्शन नहीं है बेचारे के पास। अगर कोई वर्ब एडजेक्टिव बनती है तो या तो वो we three adjective बनेगी या फिर वो V one I N G adjective बनेगी। ती, दो ही ऑप्शन है, तीसरा तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। न्यूज चिंतित करेगी या न्यूज चिंतित होएगी? देखो we one I N G और we three कब कब एडजेक्टिव बनते हैं? ये करता है, ये होता है, ये कर रहा है, ये हो चुका है, यही होता है ना, और ये इसकी सहायता से होता है। ये पांच तरीके बताए। यहां पर देखो न्यूज चिंतित करेगी या न्यूज चिंतित होएगी। न्यूज आपको चिंता कर सकती है, चिंतित कर सकती है, न्यूज को चिंता नहीं होती। तो क्योंकि वो करती है इसीलिए जो करता है उसके लिए क्या आएगा? We one I N G. इसका मतलब ये वरीड क्या है? गलत है। क्या आना चाहिए यहां पे? वरीइंग आना चाहिए, तो ये सेंटेंस सही होगा। वरीड पेरेंट्स हो सकता है माँ बाप बहुत चिंतित हैं, तो माँ बाप चिंतित कर नहीं रहे, माँ बाप चिंतित हो रहे हैं, तो वरीड के आगे पेरेंट्स लगाओ तो बिल्कुल सही है, लेकिन न्यूज के आगे वरीड लगाओ तो गलत हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा है। नहीं आ रहा है तो अभी और क्वेश्चंस करेंगे, समझ में आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चंस करो, सेकंड नंबर क्वेश्चन करो। करेक्ट इनकरेक्ट, क्या सही लग रहा है, गलत लग रहा है, आपका दिल क्या कहता है जरा बताओ। Sehwag is a highly improved player. जरा गौर फरमाइएगा जी। ए आर्टिकल, प्लेयर, नाउन। ये आर्टिकल किसके लिए आया? इस नाउन के लिए। यहां पर जस्ट नाउन से पहले जो वर्ड आएगा उसको एडजेक्टिव होना पड़ेगा, उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। अगर ये एडजेक्टिव है तो हाईली ली लगा हुआ है तो ये क्या हो जाएगा? एडवर्ब हो जाएगा। आपको ये देखना है कि ये जो इंप्रूव्ड है ये सही है या गलत है। देखो इंप्रूव नाम की वर्ब है, इंप्रूव से आप इंप्रूविंग बना सकते हो, और इंप्रूव्ड बना सकते हो, यही दो एडजेक्टिव बन सकते हैं। अब प्लेयर कैसा है, जो इंप्रूव होता है या इंप्रूव करता है? क्या सहवाग ऐसा प्लेयर, प्लेयर जो वर्ड है, प्लेयर इंप्रूव करता है कि प्लेयर इंप्रूव होता है? प्लेयर खुद इंप्रूव होता है, इंप्रूव करता नहीं। प्रैक्टिस इंप्रूव कर सकती है उसको, पर वो इंप्रूव होता है। जिसके साथ काम होता है उसके लिए we three लगाते हैं, इसलिए ये इंप्रूव्ड यहां लगा होना एकदम सही है और ये सेंटेंस भी एकदम सही है। I really hope आपको समझ में आ रहा है। थर्ड देखो, नहीं समझ में आ रहा है आप इंतजार करो, आने वाले 10-15 मिनट में समझ में आ जाएगा। बहुत सारे क्वेश्चंस देखने वाले हैं। थर्ड करो, Sachin is a vastly admired cricketer. देखो यहां क्या हुआ, ए क्रिकेटर, एडमायर और वास्टली। वास्टली तो ऊपर के जैसा है, ये एडजेक्टिव है जिसकी कहानी है। एडमायर का मतलब क्या होता है? एडमायर का मतलब होता है दिल से पसंद करना किसी को। तो पसंद करना, ये एडमायर तो उसकी we one हुई, या तो एडमायरिंग बनेगा या फिर एडमायर्ड बनेगा, यही दो एडजेक्टिव बन सकते हैं। ये अगर आप देखोगे तो we three है और ये आप देखोगे तो क्या है, we one I N G है। क्या we one adjective हो सकती है? क्या we one adjective हो सकती है? साफ ना है जी, सिर्फ या तो we three adjective होती है या V one I N G adjective होती है। तो ये तो पक्का ही गलत है। इन दोनों में से आएगा, क्या आएगा, एडमायरिंग आएगा या एडमायर्ड आएगा, ये आपको देखना है। अब सचिन जो है वो एडमायर, वो प्रशंसा दिल से पसंद करता है या लोग उसे पसंद करते हैं? लोग करते हैं। तो वो क्रिकेटर कैसा है? जिसको पसंद किया जाता है, जिसके साथ पसंद का काम होता है। एडमायर का काम उसके साथ होता है, लोग उसे एडमायर करते हैं क्योंकि इसके साथ होता है और जिसके साथ होता है वो, वो we three. तो यहां पर क्या आएगा, यहां पर आना चाहिए एडमायर्ड क्रिकेटर आ जाएगा तो सही बनेगा। I really hope समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है तो इंतजार करना, आएगा। चौथा करो, that was a poorly decorate house. गौर फरमाओ क्या है, हाउस और डेकोरेट। कहानी किसकी चल रही है, डेकोरेट की। डेकोरेट करना एक काम है, बिल्कुल काम है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। या तो इससे आप क्या बनाओगे, डेकोरेटिंग बनाओगे, या फिर आप क्या बनाओगे, डेकोरेटेड बनाओगे। ये we one I N G बनेगी आपकी और ये we three बनेगी। हाउस we one, एडजेक्टिव ले सकता है क्या? We one adjective होता ही नहीं। हाउस डेकोरेट नहीं करता, हाउस डेकोरेट होता है। क्या हाउस डेकोरेट करता है? घर लगा हुआ डेकोरेट करने के लिए नहीं, आप लगे हुए हो डेकोरेट करने के लिए, और घर के साथ डेकोरेट का काम होता है, जिसके साथ काम होता है वो we three adjective लेता है। तो यहाँ पर डेकोरेटेड कर दोगे तो ये सही हो जाएगा, नहीं तो ये गलत है। क्यों? क्योंकि इसको we three चाहिए एडजेक्टिव बनाने के लिए। I hope समझ में आ रहा है। अगला देखो, this is the most challenged task. क्या लगता है जी? This is the most challenged task. किसकी बात हो रही है? वर्ड कौन सा है? चैलेंज्ड। टास्क के लिए आ रहा है, चैलेंज नाम की वर्ब है, या तो चैलेंज्ड we three ठीक है, आप बताओ क्या होना चाहिए, या फिर चैलेंजिंग आएगा। इन दोनों में फर्क क्या है? एक we one I N G है और एक we three है। एक काम करता है, एक के साथ काम होता है, एक काम चल रहा है, एक काम हो चुका है और एक की सहायता से काम होता है। तो टास्क जो है, काम जो है, वो चैलेंज करेगा या वो चैलेंज होएगा? तुम चैलेंज हो सकते हो, टास्क तुम्हें चैलेंज कर रहा है, आ करके दिखा। तो टास्क चैलेंज करता है, जैसे न्यूज चिंतित करती है वैसे ही टास्क चैलेंज करता है और तुम चैलेंज होते हो, क्योंकि टास्क चैलेंज करता है इसलिए चैलेंज्ड नहीं आएगा, क्या आएगा? चैलेंजिंग आएगा, we one I N G आएगा, तभी वो सही बनेगा, नहीं तो वो गलत है। यस, अगला देखो, ये थोड़ा सा अलग तरीके का सवाल है पर लॉजिक इसमें सेम लग रहा है। इसमें अलग तरीके का क्या है कि यहां पर अगर अट्रैक्टिंग जो आप देखोगे कि मोहन अट्रैक्ट कर रहा है रानी की तरफ, मोहन अट्रैक्ट कर रहा है रानी की तरफ, हिंदी सही लग रही है आपको? मोहन कर नहीं रहा, अच्छा कर रहा होगा तो रानी को कर रहा होगा, रानी की तरफ क्या अट्रैक्ट कर रहा है? कोई लॉजिक नहीं है। मोहन अट्रैक्ट हो रहा है रानी की तरफ, मोहन से बेचारे से रुका ही नहीं जा रहा, तो मोहन अट्रैक्ट हो रहा है, क्योंकि मोहन अट्रैक्ट कर नहीं रहा, मोहन अट्रैक्ट हो रहा है, इसलिए यहां पर अट्रैक्टिंग नहीं आएगा, अट्रैक्टेड आएगा। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, जरा गौर फरमाएं। इसमें मैंने क्या किया, ऊपर वाले पांचों में देखो नाउन से जस्ट पहले वर्ड लिखा हुआ था तो एडजेक्टिव बन रहा था, यहां पर मैं आपको बोलूंगा कि ये अट्रैक्टेड भी क्या है, एडजेक्टिव है। ऊपर वाले आगे लिखे हुए थे इसलिए एडजेक्टिव बन रहे थे ना, यहां पर यह भी एडजेक्टिव है। अब ये कैसे है ये आपको आने वाले दो तीन सेशन में पता चलेगा। सबसे जबरदस्त सेशंस रहने वाले हैं, हेल्पिंग वर्ब्स की पूरी डिटेल से एकदम एक एक बारीकी को हम समझेंगे कि ये इज के बाद कब हेल्पिंग वर्ब, कब मेन वर्ब कैसे होता है, सब कुछ समझेंगे। आगे आओ। A recently build house has collapsed, क्या लगता है आपको, सही है गलत है?
Recently built house has collapsed. देखो गड़बड़ कहां हो रही है, हाउस है और बिल्ड है। बिल्ड एक वर्ब है, बिल्ड का मतलब होता है बनाना, बिल्ड क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब या तो आप बोलो बिल्डिंग, बिल्डिंग अपने आप में नाउन भी होता है और ऊपर वाले के लिए we one I N G भी होता है। और इस बिल्ड की थर्ड फॉर्म क्या बनती है, बिल्ड की थर्ड फॉर्म बिल्ट बनती है। टी, टी लगाते हैं तो सेकंड थर्ड बन जाती है और डी लगाते हैं तो फर्स्ट बनती है। हाउस, हाउस बनाने का काम करता है या हाउस के साथ बनाने का काम होता है? हाउस बनाने का काम करता नहीं, हाउस को बनाया जाता है, जिसके साथ काम होता है वो क्या हो जाएगा, बिल्ट आएगा, we three adjective बनेगा यहां पर। I really hope आपको समझ में आ रहा है। आठवां देखो, it was a really difficulty situation. देखो गड़बड़ कहाँ है, a really difficulty situation, situation तो नाउन है, लेकिन डिफिकल्ट और डिफिकल्टी में फर्क क्या है मुझे ये बता दो जरा। डिफिकल्ट और डिफिकल्टी में फर्क क्या है? इसमें लगा है जी इटी, तो ये बनता है नाउन और डिफिकल्ट होता है एडजेक्टिव। एग्जाम आपका डिफिकल्ट होता है कि नहीं होता? तो डिफिकल्ट होता है एडजेक्टिव और डिफिकल्टी है नाउन। ये भी बन गया नाउन और ये भी बन गया नाउन, दो नाउन भी इकट्ठे नहीं आते, तो डिफिकल्टी होना गलत है। यहां पर आपको क्या बनना पड़ेगा, ये वाई को उड़ा दो, डिफिकल्ट सिचुएशन कर दोगे तो सही बन जाएगा, क्योंकि वो क्या है, वो एडजेक्टिव है। यस, I hope आपको ये सब समझ में आ रहा है। ये बहुत बहुत ज़रूरी है, आप सारे सेशंस को देखिए, कोई भी डाउट आए कमेंट कीजिए, आपकी हर डाउट को सॉल्व किया जाएगा। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। Take care, bye bye.